हेलो एवरीवन तो आज हम बनाएँगे Bihar की एक बहुत ही फेमस डिश पिट्ठा। ये देखने में तो बहुत सिंपल होता है, लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो सबसे पहले हम फिलिंग की Preparation करेंगे। फिलिंग के लिए हमें ये सारी चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी। फिर उसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें तेल लेंगे। आप तेल, घी, रिफाइंड ऑयल कुछ भी ले सकते हैं। उसमें जीरा डालेंगे, कटी हुई मिर्च डालेंगे और फिर उसके बाद कद्दूकस किया हुआ अदरक। फिर उसके बाद हमारे जितने भी सूखे मसाले थे वो हम सारे डाल देंगे। याद रहे, अगर तेल बहुत गर्म है तो सूखे मसाले पानी में भिगा के डालें, नहीं तो जल जाएगा। मेरा तेल नॉर्मल गर्म था तो मैंने ऐसे ही डाल दिए। फिर इसके बाद हम आलू डालेंगे। आलू आप मैश करके भी डाल सकते हैं और नहीं तो आ, मेरी तरह बाद में भी मैश कर सकते हैं। मैं बाद में मैश इसलिए करती हूँ कि वो सिकता भी रहेगा, मेरे पास कुछ काम भी रहेगा करने को, इसलिए मैं मीन वाइल मैश करती रहती हूँ जैसे जैसे वो लोग वो सिकते रहते हैं। फिर उसके बाद हम इसमें धनिया डालेंगे और नमक डालेंगे। नमक पहले भी डाल सकते हैं आप, जिस स्टेज में कंफर्टेबल हो उसमें डाल सकते हैं। मैं भूल गई थी डालना, इसलिए मैंने लास्ट में नमक डाला है। इसको अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद फिर हम Preparation करेंगे आउटर लेयर बनाने के लिए। आउटर लेयर बनाने के लिए हमें चाहिए चावल का आटा और उबला हुआ पानी। पानी ज़्यादा तेज़ गर्म होना चाहिए तभी आउटर लेयर आपकी सॉफ्ट बनेगी। तो सबसे पहले हम चावल के आटे में नमक डाल लेंगे और फिर उसके बाद उबले हुए पानी से उसको, मतलब या तो फिर यूँ कह लीजिए तेज़ गर्म पानी से उसको मिक्स करेंगे जब तक वो एक अच्छी कंसिस्टेंसी, डो लाइक कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता। जब वो एकदम अच्छे से गुन जाए, और प्लीज़ आप हाथों का उपयोग ना करें, आपके हाथ जल सकते हैं, तो कोई बर्तन ही ले ले, चम्मच, बड़ी चम्मच, फॉक, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो उसी से मिलाएँ। फिर उसको ढककर दस मिनट रहने दें। अभी दस मिनट में क्या होगा, चावल पक जाएगा और आपको फिलिंग फिल करने में बहुत आसानी होगी। ठंडे पानी का उपयोग ना करें, ठंडे पानी से आउटर लेयर बहुत हार्ड बनती है। और यहाँ जहाँ जहाँ पे हम Bihar में रहते हैं, यहाँ पे ना बहुत मोटी लेयर चावल की बनाई जाती है, जो आउटर लेयर होती है वो मोटी होती है। लेकिन हमारे घर में किसी को भी मोटी लेयर नहीं पसंद है क्योंकि उसमें नमक का स्वाद बहुत कम आता है, तो हम बहुत पतली पतली लेयर बनाते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे मैंने पतली लेयर बनाई है। ऐसे ही मैं दो छोटी छोटी पूड़ी के साइज़ की लेयर्स बना के ऊपर से इसको कवर करके एक अच्छी सी गोल शेप दे दूँगी कचौरी की तरह। यहाँ पे लंबी शेप बनती है गुजिया की तरह, लेकिन हम यही वाली शेप की प्रेफर करते हैं क्योंकि इसमें आउटर लेयर जो होती है वो पतली होती है और जो आलू होता है वो इवनली स्प्रेड हो जाता है। जो दूसरी वाली तरह से बनता है पिट्ठा, उसमें क्या होता है, जो साइड्स होते हैं गुजिया वाले वो खाली रह जाते हैं, इसलिए हम लोग प्रेफर करते हैं यही वाली शेप देना। आप दूसरी वाली शेप भी दे सकते हैं। और इसको एकदम अच्छे से प्रिपेयर करके फिर इसे हम साइड में रख देंगे बना बना के। अब एक तरफ हम क्या करेंगे, कढ़ाई लेंगे। मैंने तो वही कढ़ाई ले ली जिसमें मैंने अंदर की फिलिंग बनाई थी। और फिर उसी कढ़ाई में जब पानी एकदम अच्छे से बॉईल हो जाए तब थोड़े थोड़े करके हम अपने पिट्ठा डालेंगे। पिट्ठा तब तक बॉईल करेंगे जब तक वो पानी में ऊपर की तरफ फ्लोट होकर ना आने लगे। अभी जैसे देखिए पिट्ठा नीचे है, लेकिन थोड़ी देर के बाद जब इन्हें चलाएंगे ना तो एकदम लाइट हो जाएंगे और अच्छे से मूव करने लगेंगे। और अगर आपको मैं टाइम बताऊँ तो मुश्किल से मुश्किल आठ से दस मिनट आपको इन्हें पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो ये फिर जैसे ही ठंडे होंगे बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएंगे। इसको अच्छे से पकाने के बाद आप एक प्लेट में निकाल लीजिए। प्लेट में निकालने के बाद आप इसको दो तरह से खा सकते हैं, या तो एज इट इज़ आप इसके टुकड़े करके खा लीजिए या फिर जैसे ही पूरा का पूरा खा लीजिए। लेकिन एक और तरीका है जिससे, जो कि हम ज़्यादा प्रेफर करते हैं, हम थोड़ा सा कढ़ाई में तेल लेते हैं, उसमें मीठी नीम और राई डालकर अच्छे से फ्राई कर कर खाते हैं।